नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे इस चैनल पे। बात करेंगे एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम को लेकर। यहाँ पे रेल मंत्री पीयूष गोयल का बहुत बड़ा यहाँ पे बयान जारी हुआ है। ऑफिशियली यहाँ पे बात करेंगे यहाँ पे कब तक आपका ऑफिशियली यहाँ पे रेलवे मंत्री ने यहाँ पे जो बयान दिया है उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। रेलवे एग्जाम के बारे में जो अपन अनुमान लगा रहे थे कि कब तक होगा रहे थे होगा या नहीं होगा, तो सारा सब कुछ यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करेंगे। कंफर्म यहाँ पे पीयूष गोयल का बहुत बड़ा बयान यहाँ पे जारी हुआ है कल रात को, तो कंफर्म बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे आती हुई एक तरीके से इस एग्जाम को लेकर जो लोग बोल रहे थे लॉकडाउन में यहाँ पे एग्जाम में होगा या नहीं होगा, 2020 में ये पॉसिबल है या नहीं है, तो सारा सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो गया है रेल मंत्री के बयान के बाद में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे की तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट के बाद में यहाँ पे ये डिटेल में डिस्कस करेंगे इस एग्जाम के बारे में, एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, रेलवे मंत्री पीयूष गोयल का ये बयान है। दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, इस एग्जाम से रिलेटेड जो भी ऑफिशियली अनऑफिशियली न्यूज़ और नोटिफिकेशन आएगा रेलवे की तरफ से, तो हम सबसे पहले हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको बता देंगे। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों अभी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर रेलवे मंत्री ने रात को यहाँ पे ऑफिशियली बयान जारी किया है, यहाँ पे ट्वीट किया है, उसमें यहाँ पे साफ साफ कहा है कि जो वैकेंसी निकली हुई है रेलवे की तरफ से यहाँ पे दो एक साल का, आप सभी को पता है, उससे पहले मैं बता दूं यहाँ पे 2019 में जो वैकेंसी निकली थी, यानी कि एनटीपीसी का जो एग्जाम, अगर मैं कंफर्म एग्जाम डेट की बात करूँ, पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पोस्टों पे एक पॉइंट छब्बीस करोड़ यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे रेलवे के रेलवे ने प्राप्त किए थे। एक तरीके से एनटीपीसी का जो एग्जाम होना था जून सितंबर में यहाँ पे प्रस्तावित था 2019 में, सीधा सा यहाँ पे आप खुद देख लीजिए एक साल का पूरा का पूरा यहाँ पे गैप आ गया है एग्ज़ाम को लेके। यहाँ पे मैं एप्लीकेशन फॉर्म जब निकले थे या नोटिफिकेशन जब रिलीज हुआ था उसकी बात नहीं कर रहा, एक, एक एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर की गई थी 2019 में जून और जुलाई के बीच में, यहाँ की जून से सितंबर में आपका एग्ज़ाम होने वाला था एनटीपीसी का। वहीं अगर मैं ग्रुप डी की बात करूँ, एक लाख प्लस पोस्ट थी और 1.15 करोड़ के आसपास यहाँ पे फॉर्म रिसीव हुए थे रेलवे को। तो कहीं ना कहीं जो एग्जाम होने वाला था वो सितंबर से अक्टूबर 2019 में, यानी कि एक साल दोनों को एग्जाम को एक साल होने वाली है। अगर एग्जाम डेट के हिसाब से मैं बात करूँ तो कंफर्म है। अभी यहाँ पे बहुत बड़ी अपडेट रेलवे की तरफ से निकली है, क्योंकि जो दबाव बन रहा था, प्रेशर बन रहा था रेलवे के ऊपर, क्योंकि कहीं ना कहीं एक डेढ़ साल यहाँ पे नोटिफिकेशन के बाद में डेढ़ साल का टाइम इनको एक तरीके से मिल गया, लेकिन अभी भी यहाँ पे ई टेंडर बढ़ता ही जा रहा है। जो नोटिफिकेशन है इस कोरिजेंडम है, इस एग्जाम से रिलेटेड, इस बिड से रिलेटेड, टेंडर से रिलेटेड, वो कहीं ना कहीं आते ही जा रहे थे। दो आया, तीन आया, चार आया, पाँच आया, अभी रिसेंटली पाँच भी आ गया। तो कहीं ना कहीं अभी यहाँ पे कंफर्म एक तरीके से क्लेरिफिकेशन मिल गया है रेलवे मंत्री के द्वारा। उन्होंने कहा है कि कंफर्म अभी जो भर्ती प्रक्रिया है वो और ज़्यादा फास्ट की जाएगी आने वाले महीने में। तो कंफर्म जो बिड टेंडर की जो डेट रखी गई है, एक महीना बढ़ाई गई है, वो आइसोलेटेड कैटेगरीज के लिए है दोस्तों, एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए नहीं है। तो कंफर्म जो एग्जाम होने वाला आपका कंफर्म ये मान के चलिए अब जुलाई से जुलाई और अगस्त इन दो महीनों में आपको कंफर्म यहाँ पे जो एग्जाम शेड्यूल्ड है एनटीपीसी और ग्रुप डी का वो पता चल जाएगा और कहीं ना कहीं जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो जुलाई महीने में आपका डाल दिया जाएगा एनटीपीसी का, ग्रुप डी का, एनटीपीसी का, सॉरी यहाँ पे ग्रुप डी का आपका एप्लीकेशन स्टेटस आया हुआ है, एनटीपीसी का यहाँ पे डाल दिया जाएगा। और कहीं ना कहीं उसको बाद में आपको कन्फर्म मान के चलिए दोस्तों अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर इन तीन महीने में दोनों एग्जाम यानी कि एनटीपीसी सीबीटी वन और ग्रुप डी आपका एग्जाम ले लिया जाएगा रेलवे के द्वारा। ये बहुत बड़ा बयान यहाँ पे रेल मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा जारी किया गया है दोस्तों। तो आगे इस एग्जाम से रिलेटेड जो न्यूज और नोटिफिकेशन ऑफिशियल रिलीज हुआ हम आपको बता देंगे। उससे अलावा यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ जो लोग बोल रहे थे आइसोलेटेड कैटेगरीज का बीच में ये जो डाला गया है नोटिफिकेशन, तो दोस्तों इससे आपको डिस्टर्ब होने की ज़रूरत नहीं है। जो एनटीपीसी का पहले नंबर फोर पर जो आया था यानी कि सी एन जीरो वन करके जीरो वन, फिर उसके बाद में दो हज़ार उन्नीस जो लिखा हुआ है वो है एनटीपीसी का, और जीरो थ्री जो अभी आया है जीरो दो हज़ार उन्नीस वो है आपका आइसोलेटेड मिनिस्ट्रियल कैटेगरीज का। तो उससे आपको लेना देना है नहीं। आपका कंफर्म जो ई टेंडर या बिड की जो डेट रखी गई है वो अभी यहाँ पे शुरू हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं जो एग्जाम है कंफर्म आपका जो टीसीएस लेगा, और कंफर्म ये मान के चलिए 99% आपका जो एग्जाम लेगी कंपनी या एजेंसी वो टीसीएस ही लेगी, और कंफर्म जुलाई अगस्त सितंबर के बाद में आपको कहीं ना कहीं एग्जाम का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जाएगा।